Hello friends, welcome to my channel some useful tips by Jayanti. Friends, आज हम बात करने वाले हैं छोटे बच्चों में होने वाली गैस की प्रॉब्लम के बारे में। सबसे पहले तो हम ये जान लें कि हम कैसे पता लगाएं कि हमारा जो बच्चा रो रहा है वो गैस की प्रॉब्लम की वजह से रो रहा है। अगर आपका बच्चा रोते रोते अपने पैरों को मरोड़ रहा है तब इसका मतलब है कि बच्चे के पेट में दर्द हो रहा है, उसके पेट में गैस बन रही है। फ्रेंड्स, छोटे बच्चों में गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन होती है, जिसकी वजह से बच्चे के पेट में दर्द होने लगता है और बच्चा लगातार रोते रहता है। आप कितना भी कोशिश करें बच्चे को शांत करने की, लेकिन बच्चा चुप नहीं होता है, फिर भी लगातार रोते रहता है। क्योंकि छोटा बच्चा दिन भर लेटे रहता है तो उसके गैस बनने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और कई बार हम दूध पिलाने के बाद बच्चे को किसी वजह से डकार दिलाना भूल जाते हैं तो उससे भी बच्चे के पेट में गैस बन जाती है। आइए हम जान लेते हैं वो कौन सी होम रेमेडीज़ है जिनका इस्तेमाल करके आप बच्चे की जो गैस की प्रॉब्लम है उसे एकदम से चुटकियों में ठीक कर पाएंगे। इससे पहले कि हम अपना वीडियो स्टार्ट करें, प्लीज़ आप मेरे channel some useful tips by Jayanti को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। जो हमारी सबसे पहली होम रेमेडी है उसके लिए आपको जायफल लेना है। जायफल को आपको घिस लेना है, कुछ इस तरीके से आपको घिस लेना है। इसका एक पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा और उस पेस्ट को आपको बच्चे की नाभि के चारों ओर कुछ इस तरीके से लगाना है। अगर आप इस तरीके से लगाएंगे तो देखेंगे कि थोड़ी ही देर में बच्चे की जो गैस है वो पास हो गई है और बच्चे को काफ़ी आराम मिल गया है। जो नेक्स्ट होम रेमेडी है उसके लिए आपको लेनी है हींग। यहाँ पे एक चम्मच हींग आपको लेनी है और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के एक अच्छा सा पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। और इसमें हमको एक रुई को डिप करना है और इस रुई को बच्चे की नाभि के पास रख देना है और आप देखेंगे कि बच्चे को बहुत ज़्यादा आराम मिल गया है, बच्चे की गैस जो है वो पास हो चुकी है। इसके अलावा बच्चे की अगर गैस बन रही है पेट में तब एक्सरसाइज भी यहाँ पे बहुत काम करती है। आप बच्चे की कुछ इस तरीके से एक्सरसाइज अगर करते हैं तो आप नोटिस करेंगे कि बच्चे की जो गैस है वो बहुत जल्दी पास हो गई है। आप मालिश करते समय तो बच्चे की एक्सरसाइज करते ही होंगे, लेकिन अगर माल बच्चे के बहुत ज़्यादा गैस बनती है तो मालिश के अलावा भी आप बच्चे की इस तरीके से एक्सरसाइज ज़रूर कीजिएगा। इससे बच्चे को बहुत रिलीफ मिलता है और बच्चे को बहुत हल्का हल्का फील होता है। अगर बच्चे के पेट में गैस बन रही हो तो आप बच्चे को कुछ इस तरीके से मसाज भी दे सकते हैं। बच्चे की अगर टमी मसाज आप इस तरीके से करते हैं तो आप नोटिस करेंगे कि बच्चे बहुत जल्दी गैस पास कर रहा है और बच्चे को काफ़ी रिलीफ मिल गया है।
बच्चे की टमी मसाज का एक प्रोसेस होता है, जैसा मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ वीडियो में, आप इसी तरीके से बच्चे की टमी मसाज दीजिएगा, इससे बच्चे को काफ़ी रिलीफ मिलेगा। इसके अलावा जब आप बच्चे की बॉडी मसाज करते हैं तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको बच्चे को टमी टाइम ज़रूर देना है, आपको बच्चे को पेट के बल लिटा देना है कुछ टाइम के लिए। इससे बच्चे की जो गैस होती है वो अच्छे से पास हो जाती है और बच्चे को गैस नहीं बनती है। मसाज के अलावा भी आप अलग से बच्चे को टमी टाइम दे सकते हैं। आपको बच्चे को इस तरीके से पेट के बल लिटा देना है। बच्चा इस तरीके से खेलता रहता है, बच्चे को ऐसा बहुत पसंद आता है और बच्चे की गैस भी नहीं बनती है। और हाँ फ्रेंड्स, जब भी आप बच्चे को फीड कराएं, बच्चे को डकार दिलाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जब भी बच्चा दूध पीता है तो दूध के साथ bache ke pet में कुछ हवा भी चली जाती है जो बच्चे में गैस की प्रॉब्लम पैदा करती है। तो आप बच्चे को अगर दूध पिलाने के बाद डकार दिलाते हैं तो जो उसका हवा घुसी होती है पेट में, जो गैस बबल बना होता है वो निकल जाता है और बच्चे को काफ़ी आराम मिलता है। अगर आपका बच्चा छः महीने से ऊपर का है तब आप अपने बच्चे को गैस की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए अजवाइन का काढ़ा भी दे सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक गिलास पानी में दो चम्मच अजवाइन डाल के इसे उबाल रही हूँ। अब मेरा जब पानी उबल जाता है, इसे पाँच मिनट के बाद मैंने पानी को बंद कर लिया है और इसे ग्लास में छान दे रही हूँ। इसे छानने के बाद अगर आपका बच्चा छः महीने से एक साल के बीच का है तब आप उसे वन स्पून पिलाइए और एक साल से बड़ा है तो आप उसे टू स्पून पिला सकते हैं। I hope आपको होम रेमेडीज़ पसंद आए होंगी। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ फ्रेंड्स, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ आप अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching.